पंडित जी, आप ये कह रहे थे कि कुछ ऐसी चीजें, उसके पहले मैं आपको ये पूछना चाहता हूं, जहां तक राज ठाकरे एक बड़ा मास लीडर है, आयु यानी कल ही उनका जन्मदिन हुआ है, और इस पूरे कुंडली को अगर हम देखते हैं तो उनको किस चीज का ख्याल रखना चाहिए जो कि उनके समर्थकों के लिए एक बहुत उपयुक्त हो सके, वो सारी चीजें जो आप उनको बताना चाहते हैं।
देखिए, अष्टम भाव आयु का भाव होता है और वहां पर बैठा हुआ सूर्य जो है उनको दीर्घ आयु देता है, यानी लंबी आयु देता है।
जी जी।
बाकी जीना और मरना सिर्फ ऊपर वाले के हाथ में है। मैं उनकी कुंडली देखकर या भविष्य या ग्रहों की दशा देखकर आपके समक्ष उस उन ग्रहों की चाल और उन ग्रहों की डिग्रियों के प्रमाण बताता हूं। सेकेंडली, उस घर का जो भी स्वामी है, चाहे वो शनि है, केतु है, मगर इन इस घर का स्वामी जो है वो बुध है और इनकी कुंडली में सूर्य, बुध और मंगल उधर ही बैठे हुए हैं, जिसके कारण उनको दीर्घायु है। मगर तब भी जो आपने बोला ना कि मगर मगर तब भी शनि की महादशा उनकी शुरू हुई हुई है। शनि की महादशा उनकी 18 अगस्त 2011 से शुरू हुई है और चौदह आठ दो हजार चौदह आठ चौदह आठ दो हजार चौदह तक शनि में शनि चलेगा। इसलिए किसी भी तरह की सुरक्षा जो है उसको उसको केयरलेसली मत देखें। अपनी चाल सुरक्षा के लिहाज से आप राजनीति में कोई भी अपनी चाल चलेंगे तो मान्य है। आप सुरक्षा के हिसाब से सुरक्षा कर्मियों की बात माने और हो सके तो अधिकारियों के साथ साथ में अपनी खुद की सुरक्षा का भी ध्यान रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि बाला साहब की राजनीति में और आज की राजनीति में बहुत अंतर है। वो जमाना ऐसा था जब सुरक्षा कर्मी नहीं भी होते थे तो भी चलता था, मगर आज सुरक्षा के लिहाज से आपको अगले 14 आठ 2014 तक सुरक्षा का ध्यान रखना है। और उसके अदरवाइज जैसे मैंने बोला है, शनि चंद्रमा की राशि में है, कहीं ना कहीं अपनी वाणी के ऊपर भी नियंत्रण रखना है, वाणी के ऊपर भी कभी-कभी, और विश्वस्त से विश्वस्त पर भी विश्वास मत करना, क्योंकि चाणक्य ने चंद्रगुप्त को पूछा था कि मैं राजनीति में सबसे पहला अक्षर क्या है, तो चाणक्य ने चंद्रगुप्त को बोला कि विश्वस्त से विश्वस्त पुरुष पर भी विश्वास मत करना। राजनीति, कौटिल्य नीति और चाणक्य नीति का समावेश करते हुए मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप अपने जीवन में बहुत लंबी ऊंचाई पाएंगे, बहुत सी पार्टियों का समावेश आपकी पार्टी में होगा, या आप बहुत सी पार्टी आगे जाकर बहुत बड़ी पार्टी के अध्यक्ष बनेंगे जो राष्ट्रीय भी हो सकती है। इसलिए आपको शुभेच्छा आपके जन्मदिन पर देते हुए सुरक्षा का ध्यान रखना अति अनिवार्य, मैं बार-बार कहूंगा।
जी जी।